Hello viewers, my name is Deepanshu and welcome to the Learnology coding. So previous video में आपने देखा कि किस तरह से हम वन टू मैनी फील्ड को रिक्वायर्ड करते हैं एंड आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि action button कैसे हम क्रिएट कर सकते हैं फ्रंट एंड में और कैसे वो वर्क करता है। सो बेसिकली action button काम क्या करता है, जिस तरह से ऑब्जेक्ट बटन पाइथन का फंक्शन कॉल कराने के काम में आता है, इस तरह से action button काम आता है हमारा एक्शन कॉल कराने के। मीन्स जब भी हम action button पर क्लिक करेंगे तो एक व्यू कॉल होगा, मीन्स एक व्यू का एक्शन कॉल होगा। सो action button बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, जिस तरह से हम ऑब्जेक्ट बटन क्रिएट करते हैं सेम उसी तरह से हम यहाँ पर action button भी क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पर बस टाइप ऑब्जेक्ट की जगह हमें टाइप एक्शन करना होता है एंड यहाँ पर स्ट्रिंग जो भी लिखनी होती है। सपोज हम चाहते हैं कि जैसे हम बटन पर क्लिक करें हम सेल ऑर्डर के व्यू पर रिडायरेक्ट हो जाएं, तो हम यहाँ कर देंगे go to sale and name में जिस तरह से हम पाइथन का फंक्शन लिखते थे यहाँ पर हम लिखेंगे एक्शन की आईडी। मीन सपोज हम चाहते हैं कि यहाँ पर सेल ऑर्डर का व्यू हमें कॉल कराना है, तो हमें यहाँ पर एडिट एक्शन में जाके इसकी एक्सटर्नल आईडी कॉपी करनी होगी। यहाँ पे sale order sale dot action underscore quotations with onboarding, तो हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे एंड यहाँ पर पेस्ट कर देंगे और इस आईडी को हम इनक्लोज करते हैं एक ब्रैकेट के अंदर एंड हम लास्ट में ब्रैकेट के बाद हम डी लेटर लिखते हैं एंड स्टार्टिंग में हम परसेंट का साइन लगाते हैं, जिससे कि डायनेमिक आईडी की तरह काम करेगा। सो अगर हम अभी से अपग्रेड करेंगे तो हमारे पास एक action button शो हो जाएगा फ्रंट एंड पे एंड जब हम उस पर क्लिक करेंगे तो सेल ऑर्डर का व्यू कॉल हो जाएगा। सो अभी अगर हम रिफ्रेश करें यहाँ पर एंड अपने रेस्टोरेंट वाले मेन्यू के अंदर जाएं, सो हमें यहाँ पर किसी भी रिकॉर्ड के अंदर यहाँ से हमें कोई भी रिकॉर्ड खोल सकते हैं और यहाँ गो टू सेल हमें एक बटन शो हो गया और जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे सेल ऑर्डर के व्यू पर रिडायरेक्ट करा देगा। सो हम जैसे ही इस पर होवर करते हैं तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट दिखाता है कि किस ऑब्जेक्ट के अंदर हमने ये बटन लगाया है। तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है rest dot staff and button type action and action की आईडी 259। तो हम यहाँ पर गो टू सेल मेन्यू पर क्लिक करेंगे जब, तो हमें सेल ऑर्डर का व्यू कॉल हो जाएगा। सो अब हमें यहाँ पर व्यू कॉल हो गया। सो हम चाहते हैं कि जैसे हमने सेल ऑर्डर का व्यू कॉल कराया, हम इनवॉइस वाले का भी व्यू कॉल कराएं, तो हम यहाँ पर इसकी एक्शन एक्सटर्नल आईडी लेंगे एक्शन की। तो एडिट एक्शन में जाके हम यहाँ से हम इसकी एक्सटर्नल आईडी ले लेंगे एंड सेम इसी तरह से हम इसका डुप्लीकेट बना लेते हैं एंड यहाँ पर इसे पेस्ट कर देंगे हम। जहाँ पर हमने sale dot action quotation with onboarding लिखा था वहाँ पर हम आईडी यूज़ कर लेंगे एंड यहाँ पर स्ट्रिंग चेंज कर देंगे गो टू इनवॉइस।
एंड टाइप हमारा एक्शन ही रहेगा। एंड जब इसे अपग्रेड करेंगे तो हमारे पास एक और बटन शो हो जाएगा एंड जब हम उस बटन पर क्लिक करेंगे तो हम इनवॉइस के व्यू पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो अभी हम चलते हैं अपने रेस्टोरेंट वाले मेन्यू के अंदर एंड कोई भी रिकॉर्ड ओपन करके गो टू इनवॉइस के ऊपर हम क्लिक करेंगे और हम इनवॉइस वाले व्यू के अंदर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो इस तरह से action button काम करता है। सो जैसे हम यहाँ पर चेक कर रहे हैं कि सेल ऑर्डर का एक्शन कहाँ से आया है, हम यहाँ तो फ्रंट एंड में भी चेक कर सकते हैं, जैसे हम यहाँ से करते हैं एक्सटर्नल आईडी, और हम अपने कोड में भी चेक कर सकते हैं। मीन्स जैसे यहाँ दिखा रहा है सेल, सेल मीन्स मॉड्यूल का नेम, जिस मॉड्यूल के अंदर एक्शन बना होगा उस मॉड्यूल का नेम यहाँ पर लिखा होगा डॉट से पहले, और डॉट के बाद उस एक्शन की आईडी होगी। तो हम सेल के अंदर इसे सर्च भी कर सकते हैं हम। तो अभी अगर हम यहाँ सर्च करेंगे फाइंड इन फाइल्स करके एंड XML format में, तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा ये रिकॉर्ड जहाँ पर भी बना है। तो ये यहाँ पर हमें सेल के अंदर यहाँ पर ये एक्शन आईडी मिल जाएगी, तो हम यहाँ से भी कॉपी कर सकते हैं। सो इस तरह से हम एक्सटर्नल आईडी चूज़ कर सकते हैं। सपोज़ अगर हम किसी और मेन्यू में अपने रेस्टोरेंट का व्यू कॉल कराना चाहते हैं तो हम यहाँ से इसका एक्शन कॉल कराएंगे, यहाँ से एक्शन की एक्सटर्नल आईडी लेके। सो यहाँ जब हमें यहाँ रेस्टोरेंट का व्यू कॉल कराना होगा तो हम ये वाली आईडी यूज़ करेंगे और स्टार्टिंग में हम मॉड्यूल नेम लगाएंगे अपने रेस्टोरेंट स्टाफ के लिए। सो आपको अगर कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो इस टॉपिक से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। And thanks for watching this video.